हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम जिन क्वेश्चन सॉरी क्वेश्चन नहीं, जिस टॉपिक के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं वो टॉपिक है gastrulation. कंप्लीट प्रोसेस क्या है या किस तरह से है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। यहाँ पे हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि ये कितने टाइप का होता है। ओके सो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे बात करेंगे कि टाइप ऑफ मूवमेंट gastrulation में कितने टाइप का होता है। ओके, तो जो gastrulation होता है तो movement of gastrulation involve the entire embryo and cell migration in one part of the gastrulation. Gastrulating embryo must be intimately coordinated with other movement occurring simultaneously throughout the pattern of gastrulation vary enormously. Okay, and throughout the animal kingdom uh, there are only a few basic type of cell movement. Okay, next, uh, gastrulation usually involves some combination of the following type of movement. अब gastrulation जहाँ ये जो मूवमेंट है वो आपका जैसे invagination first type, involution, ingration type हो गया, डीलैमिनेशन टाइप एंड एपिबोली टाइप का इसमें होता है। उसके बाद में जब आप यहाँ पे इनके टाइप्स देखोगे तो आप देख पा रहे होंगे कि इन्वेजिनेशन में क्या होता है कि इन्वेज इनफोल्डिंग होती है। तो यहाँ पे अगर ये जितने भी पांच टाइप के आपको मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं तो आपको फोकस करना है सिर्फ एक या दो कीवर्ड पे, जिससे ये आपका सोल्व हो जाएगा। और काफ़ी ज़्यादा ये CSIR net और UGC net या फिर इस तरह से टीजीटी पीजीटी या फिर जो एग्ज़ाम होते हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम, उनमें ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। तो इन्वेजिनेशन में आप देखोगे कि इनफोल्डिंग होती है, तो ये आपका जो वर्ड होगा यहाँ पे याद रखना है, infolding of the cell sheet into embryo. Okay, तो यहाँ पे इनफोल्डिंग होती है और इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि ये अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा। ओके, उसके बाद में ये देखने को किस में मिलता है, तो ये एग्जाम्पल है सी आर्चिन का और एंडोडर्म इससे बनता है। ओके, इस तरह का जो हमें देखने को मिलेगा इन्वेजिनेशन टाइप, तो ये हमें एक्टोडर्म जब बनता है तब देखने को मिलता है। इन्वॉल्यूशन में क्या होगा, इन्वॉल्यूशन में जो याद रखना है इंटर्निंग, वो जैसे बोलते हैं ना यू टर्न ले लिया, तो ऐसे यहाँ पे क्या हो रहा है, इन टर्न, अंदर की तरफ जो है टर्न ले रही है। तो ये इस तरह से आपका ये बना हुआ है और यही अगर इस तरह से इधर टर्न ले रही है और ये इधर से इस तरह टर्न ले रही है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, इनवॉल्यूशन हो जाएगा। तो in turning of cell sheet over the basal surface of an outer layer, basal surface of an outer layer. तो यहाँ पे जो वर्ड याद रखना है वो इंटर्निंग हो रही है, इसमें इन्वेजिनेशन में जो याद रखना है इनफोल्डिंग आपको याद रखनी है, अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा वो नॉर्मली। इसके बाद में यहाँ पे हमें इनग्रेशन, जैसे इनग्रेशन होता है वो कुछ साउंड करेगा जैसे माइग्रेशन, ओके, तो ये याद रखना है। तो इसमें क्या होगा, जैसे कि आपका ये सेल थी और इसमें से ही कुछ सेल्स अंदर की तरफ माइग्रेट हो जाएंगी, तो ये जब माइग्रेट हो जाएंगी तो वो क्या हो जाएगा, इस तरह से वो हो जाएगा आपका इनग्रेशन। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया हो। उसके बाद में डीलैमिनेशन। अब डीलैमिनेशन का मतलब जो हमारा है वो है स्प्लिटिंग से। तो यहाँ पे जो वर्ड याद रखना है स्प्लिटिंग याद रखना है, splitting of one sheet into two, okay, के मतलब जो एक सीट है आपकी सेल की वो ही किस में हो जाएगी, अब दो सीट में स्प्लिट हो जाएगी, टूट जाएगी। ओके, तो आपका जैसे कि यहाँ पे बना हुआ है तो यही क्या हो जाएगा, यहाँ से ही सेल्स अंदर आके और वो एक और लेयर अंदर की साइड बन जाएगी, स्प्लिटिंग हो जाएगी। ठीक है, तो ये इस तरह से दो लेयर देखने को मिलेंगी। ओके, तो यही जो है आपका स्प्लिटिंग अगर हो रहा है तो वो डीलैमिनेशन उसको हम बोलते हैं। और ये देखने को मिलेगा आपका मैमेलियन एंड बर्ड्स हाइपोब्लास्ट के अंदर। इसके बाद में हमारा लास्ट जो फिफ्थ टाइप का होता है वो होता है एपीबोली। अब एपी का मतलब आपको पता ही होगा कि एपी का मतलब क्या होता है। तो ऐसे ही ये आपका क्या हो जाएगा कि expansion of one sheet over other cell. तो देखो इसमें क्या था, जो आपका डीलेमिनेशन है उसमें अंदर की तरफ हो रहा था, इधर अगर हम एपीबोली में देखेंगे तो वहाँ पे over other cell, one sheet, ऐसे वन सीट जो है क्या हो जाएगी, ओवर हो जाएगी अदर सेल के ऊपर। ओके, तो वो एक के ऊपर जो है दूसरी लेयर उस पर ओवर अदर सेल। तो यहाँ पे जो याद रखना है वो expansion of one sheet over other cell हमें याद रखना है। और ये इस टाइप जो अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो वो एग्जाम्पल है आपका एम्फीबियन, सी अर्चिन, ट्यूनिकेट्स, एंडोडर्म। तो I hope कि आपको gastrulation समझ में आ गया हो। बस यहाँ पे हमें कीवर्ड क्या याद रखने थे कि इन्वेजिनेशन में इनफोल्डिंग होती है, अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड हो जाती है।
जो इन्वॉल्यूशन है उसमें हमें इंटर्निंग याद रखनी है कि वो इंटर्न हो जाती है, जो बाहर की लेयर होती है वो अंदर की तरफ ऐसे इंटर्न हो जाती है। ओके, दूसरा हमें माइग्रेशन, इनग्रेशन में क्या याद रखना है, माइग्रेशन याद रखना है कि जो बाहर की लेयर है वो क्या हो जाएगी, in individual cell into the embryo, मतलब माइग्रेशन हो जाएगी। ओके, माइग्रेट हो जाएगी, कुछ सेल्स अंदर की तरफ माइग्रेट हो जाएंगी। और डी लेमिनेशन में क्या होता है, डी लेमिनेशन में होता है स्प्लिटिंग, टूट जाती है एक सेल आपकी एक और अंदर की तरफ एक और सेल में टूट जाती है, वन सीट इंटू टू। अब एक सीट आपकी दो सेल में, सॉरी हाँ, दो लेयर में कन्वर्ट हो जाएगी। ओके, तो ये हो गया, यहाँ पे स्प्लिटिंग याद रखना है डीलेमिनेशन में। और जो हमारा लास्ट है एपिबोली, उसमें याद रखना है कि बाहर की तरफ इस तरह से लेयर बन जाएगी। ओके, तो ये बाहर की तरफ बन रही है, इसीलिए इसको एपी बोल रहे हैं, एपी। ओके, और ये बनाएगी किसको, किस में बनेगी ये, amphibian, sea sea urchin, tunicate, endoderm बना रही है ये बाहर वाली लेयर। तो इसलिए क्या हो रही है, ये अंदर वाली लेयर से बाहर की तरफ पूरा कंप्लीट उसको कवर कर लेगी। ओके, तो इसको हम यहाँ पे कीवर्ड क्या हो जाएगा, expansion of one sheet over other cell. I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। ओके, एक बार और देख लो इस डायग्राम में कि इन्वेजिनेशन किस में बन रही है, इन्वेजिनेशन एंडोडर्म में बनती है, सी अर्चिन में होती है और अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड हो जाती है। इनवोल्यूशन का मतलब होता है कि इस तरह से टर्न ले रही है, इन टर्न हो रही है वो, ठीक है। तो ये मीजो मीजोडर्म बनाती है और एम्फीबियन में होती है, ठीक। थर्ड आपका होता है माई इनग्रेशन, जिसमें होता है माइग्रेशन। और इस तरह से आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या है, सेल जो बाहर की लेयर थी उसमें से सेल अंदर की तरफ, कुछ सेल्स अंदर की तरफ माइग्रेट कर गई। तो ये आपका मीजोडर्म बनाती है भी और सी अर्चिन में देखने को मिलती है। उसके बाद में डीलेमिनेशन, आपको पता है कि डीलेमिनेशन जो स्प्लिटिंग हो रही है बाहर की लेयर में क्या होता है, स्प्लिटिंग होती है और वो अंदर की तरफ इस तरह से एक और लेयर बना ले बना रही है, ठीक है, अंदर की तरफ बना रही है। तो ये क्या हो जाएगा, डीलेमिनेशन। हाइपोब्लास्ट ये बनाती है हाइपोब्लास्ट को, ये यहाँ यहाँ पे याद रखना। और ये बर्ड्स एंड मैमल में देखने को मिलती है। थर्ड आपका, और ये आपका थर्ड नहीं, ये आपका लास्ट जो फिफ्थ टाइप हो जाएगा ये, या फिर हम इनको दो टाइप भी बोल सकते हैं कि जो मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट होता है वो दो टाइप का होता है, इम्बोली एंड एपीबोली। एपीबोली में इन चारों से अलग है। देखो ये चारों में अंदर की तरफ हो रहा था और इसमें क्या है, इसमें बाहर की तरफ हो रहा है, ठीक है। एपीबोली में क्या होता है, बाहर की तरफ हो रहा है, तो इसमें अब हो जाएगा ये बाहर की तरफ ऐसे चारों तरफ से कवर कर लेंगे इसको, अंदर वाली लेयर ये इस तरह से बाहर की तरफ इसको बाहर एक लेयर बना देगी। ओके, तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगे तो please comment, share and subscribe now. Thank you friends.